फोटो सूट के दौरान हमारे कैमरा के सटर को खुलने और बंदोने में कितना टाइम लग रहा है इस टाइम डूरेशन को ही सटरे स्पीड कहते हैं अब सटरे स्पीड जितना ज्यादा होगा उतने ही कम लाइट पास होगी और सट्रे स्पीड जितना धीरे होगा उतने ही ज्यादा light पास होगी जैसे कि अगर हम fast सट्रे स्पीड फे photo click करते हैं तो हमारा camera exact वही moment capture करेगा जो उस specific time में होगा और जब भी किसी moving object को click करना होता है तो हम highest सट्रे स्पीड का use करते हैं bright light condition जैसे कि sunny day में fast सट्रे स्पीड यूज करने से over exposure के chances कम हो जाते हैं वही अगर हम slower सट्रे स्पीड का use करते हैं तो हमारा सट्रे ज़्यादा time के लिए open रहेगा जिससे ज़्यादा light पास होगी और हमें motion blurry image deliver होगी जैसा कि आप देख रहे हैं ocean wave और waterfall को capture करने के लिए हम slow सट्रे स्पीड का use करते हैं ताकि water drops में sharpness की जगा smoothness दिखे और darker scene को capture करने के लिए भी हम slower सट्रे स्पीड का use करते हैं